हाय हेलो नमस्कार, welcome back to my RekibAfredi YouTube channel. तो गाइस आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिस आया है SSC gd पोस्टों के लिए, जो कि अभी के टाइम पे अप्लाई हो रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये रहा एसएससी के Official Website. यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते आप लोग को देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो 13 दिसंबर 2023 को ये नोटिस आया है, यानी कि आज ही की डेट कुछ टाइम पहले ही ये नोटिस आया है। इसमें लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो, important notice for constable GD, यानी कि जो जनरल ड्यूटी वाला पोस्ट है, इसमें सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, एनआईएसएसएफ वगैरह जो भी पोस्ट के लिए अभी अप्लाई हो रहा है, उस पोस्ट के बारे में यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया है। तो इस नोटिस के अंदर क्या है मैं अभी आप लोग को दिखाऊंगा। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल का पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते आप लोग को नोटिस देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इंपॉर्टेंट नोटिस है SSC gd candidate के लिए। अगर आप लोगों ने अभी तक SSC gd के लिए अप्लाई नहीं किया है तो कर लेना। इस नोटिस के अंदर यहाँ पे इंग्लिश में यही लिखा है कि अगर आप लोगों ने अभी तक SSC gd के लिए अप्लाई नहीं किया है तुरंत अप्लाई कर लो। अप्लाई का जो लास्ट डेट है वो 31 दिसंबर 2023 है, अप्लाई का लास्ट डेट है। यहाँ पे ये बात बोला गया है, अगर आप लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो कर लो, क्योंकि SSC gd का जो Official Website है वो एन मौके तक खराब हो जाता है। कभी कभी सर्वर का प्रॉब्लम हो जाता है तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है अप्लाई नहीं कर पाते। आप लोगों ने अभी तक SSC gd के लिए अप्लाई नहीं किया है तो तुरंत कर लो, क्योंकि बाद में हो सकता है सर्वर का प्रॉब्लम भी हो सकता है, तो इसीलिए आप अभी अप्लाई कर लो। नहीं किया है, अगर आप जानना चाहते हो कि SSC gd का कितना पोस्ट है, क्या क्या है, कितना क्वालिफिकेशन वगैरह सही है, अगर आप ये जानना चाहते हो तो वीडियो को थोड़ा वेट करके देखो, मैं इसके बारे में भी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। एंड दोस्तों मैंने और एक वीडियो भी बनाया हुआ है कि कैसे अप्लाई करना है, उस वीडियो को देख के आप अपने मोबाइल से भी SSC gd के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। Official Website है India first job alert dot com, जो कि आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हो, नहीं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी देखने को मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे आना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, ये रहा SSC gd का पोस्ट के बारे में जानकारी। यहाँ पे लिंक भी मिल जाएगा, अप्लाई का लिंक वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे इजीली अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास टेलीग्राम का ऐप है तो हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर लेना, कोई भी जॉब आएगा उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा हमें नीचे स्क्रॉल करना है इस पोस्ट के बारे में डिटेल में जानने के लिए, ठीक है। तो इसका जो ऑर्गेनाइजेशन नेम है वो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है। इस पोस्ट के लिए अप्लाई का जो लास्ट डेट रखा गया है 31 दिसंबर 2023 तक SSC gd की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे टोटल 26,146 वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जिसके लिए ऑल इंडिया मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे जो पोस्ट मिलेगा ये कांस्टेबल जनरल ड्यूटी वाला पोस्ट है। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे हमें स्क्रॉल करना होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस डिफेंस में कितना पोस्ट है, यानी कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में कितना वैकेंसी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि सीआरपीएफ के अंदर आप लोगों को 3,337 वैकेंसीज देखने को मिलेगा, बीएसएफ के अंदर आप लोग को 6,174 मिलेगा, सीआईएसएफ के अंदर आप लोग को 11,025 वैकेंसी मिलेगा, एसएसबी के अंदर आप लोग को 635 वैकेंसी, आईटीबी के अंदर 3,189 वैकेंसीज देखने को मिलेगा, आसाम राइफल्स के अंदर आप लोग को 1490 वैकेंसीज देखने को मिलेगा। एसएसएफ के अंदर आप लोगों को 296 वैकेंसीज देखने को मिल जाएगा। टोटल जो वैकेंसी आया है 26,146 वैकेंसी टोटल देखने को मिल जाएगा। अगर आप कास्ट वाइज कैटेगरी वाइज वगैरह देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो कि मेल का कितना पोस्ट है, फीमेल का कितना पोस्ट है, कौन से कास्ट का कितना पोस्ट है, ये सब यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। उसको अप्लाई करने के लिए जो age limit चाहिए एटीन ईयर्स से लेके ट्वेंटी थ्री ईयर्स तक जनरल कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। अगर आप एक एस टी एस सी हो तो आप जो है ट्वेंटी एट ईयर्स तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप एक ओबीसी या एमओबीसी कैंडिडेट हो तो ट्वेंटी सिक्स ईयर्स तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो एज काउंट किया जाएगा, यहाँ पे लिखा है कि एक एक दो हज़ार चौबीस, ठीक है, एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले अगर आपका एटीन ईयर्स हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ से इस हिसाब से देखा जाएगा, ठीक है। करने के लिए आपका जो क्वालिफिकेशन सही है, अगर आप एक सिंपल टेन पास कैंडिडेट हो तो आप इस पोस्ट के लिए आराम से अप्लाई कर सकते हो। जब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे तो आप लोगों को कुछ एप्लीकेशन फीस भी देना होगा, लेकिन सभी को देने की जरूरत नहीं है। अगर आप general, E W S and OBC candidate हो तो आप लोग को हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फीस देना होगा और ये एप्लीकेशन फीस आप debit card, credit card, net banking, UPI किसी भी थ्रू आप पे कर सकते हो, ठीक है। S T, S C, P W D और फीमेल कैंडिडेट को कोई भी एप्लीकेशन फीस देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो सैलरी मिलेगा twenty one thousand seven hundred starting salary होगा, sixty nine thousand one hundred तक आप लोगों को सैलरी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है, सबसे पहले आप लोग को सीबीटी होने वाला है। सीबीटी का जो फुल फॉर्म है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी कि कंप्यूटर में आप लोग को सबसे पहले एग्जाम होगा। अगर आप वो एग्जाम क्वालिफाइड करते हो उसके बाद आप लोगों को फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आप लोगों का मेडिकल टेस्ट होगा, उसके बाद अगर आपको मेडिकल में कोई भी दिक्कत निकलता है उसको आप लोग को री मेडिकल मिल जाएगा। तो री मेडिकल होने के बाद ही आप लोग का फाइनल मेरिट लिस्ट बनने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो एग्जाम होगा वो objective type multiple choice questions आने वाला है, जिसमें ऑनलाइन एग्जाम होगा, जिसमें सिक्सटी मिनट रहेगा, यानी कि एक घंटे का आप लोग को टाइम देखने को मिल जाएगा, जिसमें जो निगेटिव मार्किंग भी है, अगर आप गलती करोगे उसकी वजह से आप लोग का मार्क भी कटा जाएगा, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क आप लोग को काट लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे और एक प्लस पॉइंट भी है, इस बार आप लोगों को जो है थर्टीन रीजनल लैंग्वेज ऐड किया गया है, यानी कि जो इंग्लिश एंड हिंदी में होता है बेसिकली, लेकिन इस बार आप लोग को फिफ्टीन लैंग्वेज में होगा। इंग्लिश एंड हिंदी को छोड़ के बाकी थर्टीन रीजनल लैंग्वेज इसमें ऐड किया गया है, जिसमें से आसामीज, बंगाली, गुजराती, कन्नाडा, कोंकणी, मराठी, सॉरी मलयालम, मणिपुरी, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, यहाँ पे थर्टीन रीजनल लैंग्वेज ऐड किया गया है। इंग्लिश और हिंदी वो तो रहेगा ही उसी के साथ, ठीक है। यानी कि टोटल फिफ्टीन लैंग्वेज इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। आप जिस लैंग्वेज में एग्जाम देना चाहते हो उस लैंग्वेज में आप ये एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बनेगा, यहाँ पे इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से ट्वेंटी क्वेश्चन आएगा, जिसमें फोर्टी मार्क रहेगा। जनरल नॉलेज में Forty twenty question forty mark रहेगा, मैथमेटिक्स में ट्वेंटी क्वेश्चन फोर्टी मार्क रहेगा, इंग्लिश में twenty question and forty marks रहेगा, यानी कि जो ग्रामर होगा वो ट्वेंटी क्वेश्चन आएगा, इसमें फोर्टी मार्क रहेगा, ठीक है। टोटल जो है क्वेश्चन आएगा एट्टी, लेकिन मार्क रहेगा वन सिक्सटी मार्क रहेगा, ठीक है। तो हाइट वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, आप इंडिया के किसी भी स्टेट से हो तो आपका जो जनरली हाइट चाहिए वो वन सेवेंटी सेंटीमीटर। कुछ स्टेट के लिए जो रिजर्वेशन वगैरह है वो भी बताऊंगा अभी, लेकिन जनरली जो आपको हाइट चाहिए वो वन सेवेंटी सेंटीमीटर आपका हाइट होना पड़ेगा। मेल के लिए, फीमेल के लिए वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर आप लोगों को हाइट होना पड़ेगा, ठीक है। साइज की बात करें दोस्तों, नॉर्मल एट्टी होना चाहिए और फाइव इंच आपको फाइव सेंटीमीटर आप लोग को एक्सपेंड करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर एक एसटी कैंडिडेट हो, यानी कि जो शेड्यूल ट्राइब्स कैंडिडेट हो, तो आपका जो हाइट चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए 162.5 सेंटीमीटर। अगर आप एक फीमेल हो तो 150 है, तब भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। साइज की बात करें दोस्तों, 76 नॉर्मल और 81 सेंटीमीटर आपको होना पड़ेगा आपका साइज, ठीक है, अगर आप एक एसटी हो। अगर आप नॉर्थ ईस्ट का एसटी हो, ठीक है, यानी कि जो आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, अरुणाचल, नागालैंड वगैरह जो भी नॉर्थ ईस्ट की जितना भी स्टेट है, सभी स्टेटों के लिए जो मेल कैंडिडेट का हाइट है, यानी कि नॉर्थ ईस्ट का एसटी, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट की एसटी कैंडिडेट का जो हाइट चाहिए वो 157 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए 147.5 सेंटीमीटर हाइट होना पड़ेगा, ठीक है। और साइज की बात करें दोस्तों, 78 नॉर्मल और 83 होना पड़ेगा एक्सपेंड करने के बाद, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आप आसाम, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख कैंडिडेट हो, यानी कि जो हिल्स एरिया है जहाँ पे आसाम, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख की जो कैंडिडेट है, जिसमें general, SC and OBC candidate के लिए जो हाइट चाहिए वो 165 अगर आपका है, अगर आप मेल हो तो अप्लाई कर सकते हो। अगर आप एक फीमेल हो, अगर आपका हाइट 155 भी है तब भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर साइज की बात करें दोस्तों, 70 से 78 नॉर्मल और 83 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। अगर आप नॉर्थ ईस्ट की इन स्टेटों में से बिलोंग करते हो, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम एंड त्रिपुरा की general, SC and OBC candidate हो, तो आप लोगों के लिए जो हाइट चाहिए वो 162.5 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए 152.5 सेंटीमीटर हाइट होना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग का फिजिकल टेस्ट जो होगा, यानी कि जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, यहाँ पे रनिंग होगा। अगर आप मेल हो तो 5 किलोमीटर का रनिंग करना होगा 24 मिनट के अंदर। अगर आप फीमेल हो तो आपको 1600 मीटर रनिंग करना होगा 8 मिनट 30 सेकेंड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे अप्लाई जो स्टार्ट होगा, स्टार्ट हो रहा है 24 नवंबर 2023 से अप्लाई स्टार्ट हो चुका है, ऑलरेडी इसके लिए अप्लाई हो रहा है। 31 दिसंबर 2023 तक इसके लिए अप्लाई चलने वाला है। अगर आप लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया तो कर लेना, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में अप्लाई का लिंक देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों का जो एग्जाम होगा, जो सीबीटी एग्जाम होगा, वो 20 फरवरी 2023 से, तो 20 फरवरी 2024 से आप लोग का एग्जाम स्टार्ट होगा। लास्ट डेट जो होगा वो 12 मार्च 2024 तक आप लोगों का एग्जाम चलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई का लिंक वगैरह सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो भी बनाया हुआ है कि कैसे मोबाइल में अप्लाई करना है। उस वीडियो को अगर आप देखोगे तो आप भी मोबाइल से SSC GD पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप लोगों को मेरा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि जब भी इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचाया जाएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, जय हिंद।